हेलो नमस्कार फ्रेंड, आज के वीडियो में आप लोग को हम बताने वाले हैं पीजी जिसका सेशन है तेईस टू पच्चीस, उन सभी का जो है ना पोर्टल पे एग्जामिनेशन फॉर्म फिल करने का ऑप्शन इनेबल कर दिए गए हैं। तो आप लोग को हम इस वीडियो में बताएंगे आप लोग कैसे खुद से अपने स्मार्टफोन से फॉर्म फिल कर पाइएगा, वो सारे स्टेप हम इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो अगर आप लोग मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें ताकि BNMU university related information या न्यू जॉब या न्यू वैकेंसी के बारे में इस चैनल पर सबसे पहले अपडेट किए जाते हैं और जो भी जानकारी दी जाती है वो सटीक जानकारी दी जाती है, थोड़ा लेट जानकारी दी जाती है। को हम फॉर्म फिल करके बताते हैं। है ना, अपने मोबाइल फ़ोन में गूगल ओपन करना है और यहाँ पे सर्च बार में सर्च करना है BNMU। वैसे तो बता दें दोस्तों, ये आप लोग को BNMU का official website पता ही होंगे। तो यहाँ पे चलिए हम क्लिक कर लेते हैं और क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए एक नया विंडो पॉपअप ओपन हो जाएंगे, इस तरह का डैशबोर्ड। और ओपन होने के बाद यहाँ पे देखिए एग्जामिनेशन फॉर्म है, तो आप लोग को जो है ना यहाँ पे क्लिक कर लेना है। तो चलिए हम क्लिक कर लेते हैं और क्लिक करने के बाद लॉगिन पेज ओपन हो जाएंगे। यहाँ पे जो है ना आप लोगों के पास एप्लीकेशन नंबर होगा और पासवर्ड होगा, तो यहाँ से आप लोग को लॉगिन कर लेना है। तो चलिए हम फिलहाल लॉगिन कर लेते हैं इसमें।
देखिए दोस्तों, हम जो है ना डैशबोर्ड में लॉगिन हो चुके हैं। लॉगिन होने के बाद नीचे स्क्रॉल करना है और स्क्रॉल करने के बाद दोस्तों आप लोग को जो है ना फिल एग्जामिनेशन फॉर्म पे क्लिक कर लेना है। तो चलिए हम क्लिक कर लेते हैं। तो जैसे ही आप लोग क्लिक कीजिएगा तो इस तरह का डैशबोर्ड आपके सामने ओपन हो जाएंगे। ओपन होने के बाद यहाँ पे डिग्री टाइप में आप लोग को यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है एमए या MSc या MCom. आप जिस भी फैकल्टी से होंगे यहाँ पे ऑटोमेटिक शो हो जाएंगे। तो यहाँ पे हम एमए सेलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद सेलेक्ट एग्जामिनेशन टाइप, इसमें आप लोग को सेलेक्ट कर लेना है मेन। तो चलिए मेन सेलेक्ट कर लिए। उसके बाद यहाँ से आप लोग को कर लेना है नेक्स्ट। दोस्तों इस तरह का डैशबोर्ड आपके सामने ओपन हो जाएंगे और ओपन होने के बाद यहाँ पे जो है ना आप लोग को रजिस्ट्रेशन नंबर फिल करना है। तो आप लोग इस यूनिवर्सिटी से आप लोग ग्रेजुएशन किए होंगे तो यहाँ पे ग्रेजुएशन का रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पे फिल कर लेना है। अगर अदर यूनिवर्सिटी से आप लोग ग्रेजुएशन किए हैं तो अदर यूनिवर्सिटी का यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर आपको फिल करना है। उसके बाद आप लोग पीजी में जो एडमिशन लिए होंगे तो एडमिशन रसीद पे आप लोगों को जो है ना क्लास रोल नंबर दिए होंगे, तो यहाँ पे आप लोग को class roll number fill out कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे जो है ना डेट ऑफ बर्थ ऑटोमेटिक यहाँ पे फिल रहने वाला है। उसके बाद यहाँ पे जो है ना आप लोग को आधार नंबर फिल आउट करना है। ये फिल आउट करना आधार नंबर मैंडेटरी है। उसके बाद यहाँ पे ऑटोमेटिक मोबाइल नंबर फिल रहेगा। उसके बाद ईमेल आईडी यहाँ पे ऑटोमेटिक फिल रहने वाला है। उसके बाद नीचे स्क्रॉल करना है और स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पे जो है ना दोस्तों आप लोग को एड्रेस फिल आउट रहेगा ऑटोमेटिक। आप लोग यहाँ पे जो है ना चेंज करना चाहते हैं एड्रेस तो यहाँ से आप लोग क्लिक करके चेंज कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे पोस्ट ऑफिस आप लोग को यहाँ पे फिल आउट कर लेना है। उसके बाद यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है स्टेट आप लोग को। उसके बाद यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट आप लोग को सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे पिन कोड आप लोग को फिल आउट कर लेना है। अगर आप लोग को दोनों एड्रेस सेम सेम है तो आप लोग को चेक बॉक्स में चेक कर लेना है, तो सेम यहाँ पे कॉपी हो जाएंगे एड्रेस। उसके बाद दोस्तों आप लोग को यहाँ से अपडेट कर लेना है। तो चलिए हम यहाँ पे क्लिक करके अपडेट कर लेते हैं। उसके बाद आगे स्टेप आप लोग को हम बताते हैं।
करने के बाद
दोस्तों जो है ना इस तरह का डैशबोर्ड आपके सामने ओपन हो जाएंगे और ओपन होने के बाद नीचे स्क्रॉल करना है तो यहाँ पे देखिए सारे सब्जेक्ट अवेलेबल है यहाँ पे। तो आप लोग को जो है ना यहाँ पे क्लिक करके वेरीफाई कर लेना है। तो चलिए हम वेरीफाई कर लेते हैं यहाँ पे क्लिक करके। जैसे ही हम क्लिक किए तो यहाँ पे जो है ना वेरीफाई हो चुका है। उसके बाद जो है ना यहाँ से अपडेट कर लेना है। तो फिर यहाँ पे हम अपडेट पे क्लिक कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों अपडेट हो चुके हैं। उसके बाद जो है ना दोस्तों यहाँ से प्रीवियस कर लेते हैं यहाँ पे क्लिक करके। तो चलिए हम प्रीवियस कर लेते हैं यहाँ पे। जैसे ही क्लिक किए उसके बाद देखिए इस तरह का डैशबोर्ड आपके सामने ओपन हो जाएंगे। और ओपन होने के बाद यहाँ पे देखिए डाउनलोड फॉर्म है, तो आप लोग को जो है ना यहाँ पे डाउनलोड फॉर्म पे क्लिक कर लेना है। तो चलिए हम क्लिक कर लेते हैं। उसके बाद नीचे स्क्रॉल करते हैं तो यहाँ पे देखिए डाउनलोड सेक्शन में यहाँ पे शो हो रहा है डाउनलोड एग्जाम फॉर्म, तो आप लोग को यहाँ पे क्लिक कर लेना है। तो चलिए हम क्लिक कर लेते हैं। तो जैसे ही हम क्लिक किए तो मेरे स्मार्टफोन में डाउनलोड हो चुका है। देखिए इसे ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद देखिए दोस्तों यहाँ पे जो है ना एग्जामिनेशन फॉर्म फिल आउट हो चुके हैं। तो इसी तरह दोस्तों आप लोग को फिल आउट कर लेना है। गूगल में आप लोग को टाइप करना है टीपी कॉलेज। तो चलिए यहाँ पे हम टीपी कॉलेज टाइप कर लिए। उसके बाद जो है ना नीचे स्क्रॉल करते हैं तो यहाँ पे देखिए TP college dot O R G है, तो आप लोग को यहाँ पे क्लिक कर लेना है। तो जैसे ही आप लोग क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे देखिए टीपी कॉलेज का जो है ना ऑफिशियल साइट ओपन हो जाएंगे। और ओपन होने के बाद यहाँ पे ऑनलाइन एडमिशन आप लोग को यहाँ पे क्लिक कर लेना है। तो चलिए हम क्लिक कर लिए तो एक नया विंडो फिर ओपन हो जाएंगे। तो यहाँ पे देखिए ओपन हो चुका है। होने के बाद जो है ना आप लोग को यहाँ पे क्लिक करना है। यहाँ पे है फिल एग्जामिनेशन फॉर्म, उसके बाद है एडमिशन लॉगिन, उसके बाद है रजिस्ट्रेशन लॉगिन और सर्टिफिकेट लॉगिन। तो आप लोग को जो है ना एग्जामिनेशन फॉर्म पे आप लोग को क्लिक कर लेना है। तो जैसे ही आप लोग क्लिक कीजिएगा तो इस तरह का डैशबोर्ड ओपन हो जाएंगे। होने के बाद जो है ना वही अप्लाई आईडी यहाँ पे फिल कर लेना है। तो चलिए हम फिल कर लेते हैं। एप्लीकेशन आईडी यहाँ पे हम फिल कर लिए हैं और फिल करने के बाद यहाँ पे लॉगिन पे क्लिक कर लेना है। तो जैसे ही आप लोग लॉगिन पे क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे देखिए सारे डिटेल आपका जो है ना यहाँ पे शो हो चुका है। यहाँ पे देखिए नेम है, यहाँ पे जो है ना फादर्स नेम है और यहाँ पे अप्लाई आईडी है आपका। उसके बाद यहाँ पे जो है ना मास्टर ऑफ आर्ट यानी कि फर्स्ट सेमेस्टर यहाँ पे लिखे हुए हैं। यहाँ पे जो है ना मदर्स नेम है। उसके बाद यहाँ पे देखिए रोल नंबर है। उसके बाद यहाँ पे जेंडर है, मेल है या फीमेल, यहाँ पे फीमेल है तो फीमेल है। उसके बाद यहाँ पे कैटेगरी दिए हुए हैं एससी और इसके बाद यहाँ पे स्टूडेंट कैटेगरी रेगुलर दिए हुए हैं। उसके बाद यहाँ पे जो है ना एग्जामिनेशन फॉर्म यूनिक नंबर यहाँ पे दिए हुए हैं। उसके बाद यहाँ पे मोबाइल नंबर दिए हुए हैं। उसके बाद आप लोग को जो है ना यहाँ पे यूनिवर्सिटी रोल नंबर
है तो आप लोग यहाँ पे फिल कर सकते हैं, अगर नहीं है तो छोड़ भी सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे देखिए ऑनर्स सब्जेक्ट यहाँ पे दिए हुए हैं हिस्ट्री। उसके बाद यहाँ पे जो है ना रजिस्ट्रेशन नंबर दिए हुए हैं, तो आप लोग को जो है ना यहाँ पे फिर रजिस्ट्रेशन नंबर फिल कर लेना है, वही ग्रेजुएशन का। उसके बाद यहाँ पे जो है ना चेक बॉक्स में यहाँ पे चेक कर लेना है। उसके बाद जो है ना नीचे स्क्रॉल करना है और स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पे देखिए अमाउंट दिए हुए हैं। इस स्टूडेंट को जो है ना ग्यारह सौ रुपये लगने वाले हैं टोटल अमाउंट फ़ी। उसके बाद यहाँ पे जैसे ही आप लोग पे नाउ पे क्लिक कीजिएगा तो ये रिडायरेक्ट कर देगा पेमेंट पेज पे। तो जैसे ही पेमेंट पेज पे रिडायरेक्ट करेंगे उसके बाद आप लोग को जो है ना यहाँ से आप लोग को पेमेंट कर लेना है। अगर आप लोग एटीएम से करना चाहते हैं तो एटीएम यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं, अगर नेट बैंकिंग से करना चाहते हैं तो नेट बैंकिंग, अगर यूपीआई है आपके पास तो यूपीआई से भी कर सकते हैं पेमेंट। तो यहाँ से हम जो है ना डेबिट कार्ड सेलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद यहाँ पे जो है ना आपका जो है ना मास्टर कार्ड है या रुपये कार्ड है जो भी है, यहाँ से कार्ड आप लोग को सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे जो है ना कार्ड नंबर यहाँ पे फिल कर लेना है। उसके बाद जो है ना यहाँ पे जो है ना कार्ड होल्डर नेम यहाँ पे फिल करना है। उसके बाद यहाँ पे एक्सपायरी डेट और यहाँ पे मंथ आप लोग को सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे जो है ना कार्ड का सीवीवी नंबर डालना है, कार्ड के पीछे रहता है तीन डिजिट का। उसके बाद जो है ना नीचे पे नाउ पे क्लिक करके पे नाउ कर लेना है, पे कर लेना है। उसके बाद जो है ना दो प्रति आप लोग को जो है ना रिसीविंग निकाल लेना है, उसके साथ डॉक्यूमेंट अटैच करके कॉलेज में जमा कर देना है। अगर किसी तरह का आप लोग को जो है ना प्रॉब्लम आ रहे हैं फॉर्म फिल करने वक्त तो मुझे कमेंट सेक्शन में आप लोग कमेंट कर सकते हैं। तो थैंक यू, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो और नेक्स्ट अपडेट के साथ।